देश की सबसे प्रतिष्ठित सिविल सेवा के लिए हर साल लाखों युवा संघ लोक सेवा आयोग की परीक्षा देते हैं, लेकिन इसमें सफलता सभी के हाथ नहीं लगती। संघ लोक सेवा आयोग की परीक्षा कठिन होने की वजह से इसे पास कर पाना आसान नहीं होता है। ऐसे में युवा महँगी कोचिंग में दाखिला लेते हैं और तैयारी करते हैं। हालाँकि इसके बाद भी सफलता की कोई गारंटी नहीं होती है। आज हम आपको हरियाणा के रहने वाली वंदना सिंह चौहान की कहानी बताने जा रहे हैं, जिन्होंने घर में ही रहकर सिविल सेवा की तैयारी की और आठवीं रैंक लाकर IAS अधिकारी बन गई। परिवार से बगावत कर वंदना ने की पढ़ाई। वंदना के लिए पढ़ाई करना इतना आसान नहीं था। वंदना वह लड़की है जिनका परिवार यह नहीं चाहता था कि वह पढ़ाई करें। ऐसे में वंदना को पढ़ाई करने के लिए अपने परिवार से बगावत करनी पड़ी। उनका यह फैसला सही भी था। उन्होंने IAS अफसर बनकर अपना सपना पूरा किया। वह करोड़ों लड़कियों के लिए इंस्पिरेशन है। पढ़ना चाहती थी वंदना सिंह चौहान। चार अप्रैल उन्नीस सौ नवासी को हरियाणा में वंदना का जन्म हुआ था। वंदना के पिता ने एक इंटरव्यू में इस बात का खुलासा किया था कि उनके गाँव में कोई भी अच्छा स्कूल नहीं था। ऐसे में वंदना के पिता ने वंदना के भाई को पढ़ने के लिए बाहर भेजा था। वहीं वंदना हमेशा अपने पिता से यही सवाल करती थी कि वह उन्हें बाहर पढ़ने के लिए कब भेजेंगे। उनकी इन बातों पर उनके पिता ज़्यादा ध्यान नहीं देते थे। जब पिता ने कहा, बेटियों को नहीं भेजते बाहर। हालाँकि वंदना के इन सवालों से परेशान होकर उनके पिता ने वंदना को कह दिया कि तुम लड़की हो, इसलिए हम तुम्हें बाहर नहीं भेज सकते। हालाँकि वंदना के पिता ने वंदना का एडमिशन गुरुकुल में करवा दिया था। ऐसे में उनका परिवार वंदना के खिलाफ हो गया। जैसे तैसे वंदना ने अपनी बारहवीं की पढ़ाई कंप्लीट की, फिर वंदना ने लॉ के साथ ही यूपीएससी परीक्षा की तैयारी भी की। कहते हैं ना, लगन से कुछ भी काम करो वह सफल होता ही है। सभी चीज़ों में वंदना के भाई ने वंदना का काफ़ी ज़्यादा साथ दिया था। वंदना को बाहर भेजने के फैसले का उनके दादा, ताऊ और चाचा समेत परिवार के सभी सदस्यों ने विरोध किया, लेकिन इसी प्रतिभाशाली बेटी ने पूरे परिवार का नाम रोशन किया। बारहवीं की परीक्षा के बाद वंदना ने घर पर रहकर यूपीएससी की तैयारी शुरू की। बारहवीं की पढ़ाई के बाद वंदना ने वकालत की पढ़ाई की। हिंदी मीडियम से पढ़ी वंदना। वंदना परिवार के खिलाफ जाकर पढ़ी और यूपीएससी में आठवीं रैंक लाकर इतिहास रच दिया। हिंदी मीडियम से पढ़ी वंदना ने साल 2012 में यूपीएससी में आठवीं रैंक पाई थी। वंदना ने सेल्फ स्टडी से मुकाम पाया। वो दिन में 18 से 20 घंटों तक खुद को कमरे में बंद करके सिर्फ पढ़ाई ही करती।